एक बॉटल की मदद से हम washing machine ko saaf करेंगे गाइस। washing machine कितना भी गंदा क्यों ना हो, एक सिर्फ बॉटल की मदद से washing machine आपका पूरा साफ हो जाएगा। और आप देख सकते हैं हमारी जो washing machine है कितनी ज़्यादा गंदी हो गई है, बहुत ज़्यादा इस पर डस्ट भी हो गई है, पानी के दाग धब्बे लग चुके हैं और देखिए कितना ज़्यादा गंदा हो गया है। और मैं यहाँ पर इसका निकाल रही हूँ जहाँ पर गंदा पानी आ जाता है और ये कितना ज़्यादा जो है काला हो गया है। इसे भी हम साफ़ करेंगे चंद मिनटों में। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, फॉलो करना बिल्कुल ना भूलिए। और आप देख सकते हैं washing machine की हालत कैसी हो गई है, बहुत ज़्यादा पानी के स्पॉट बन गए हैं, गंदी भी हो गई है और बहुत दाग धब्बे हो गए हैं गाइस। ये देखिए कितने सारे यहाँ पर पानी के इसमें यहाँ पर जो है धब्बे बन चुके हैं, बहुत गंदी हो गई है। इसको हम तुरंत साफ करेंगे। तो दोस्तों मैं हूँ स्वाति, आप सभी का करती हूँ स्वागत अपने यूट्यूब चैनल में। और ये देखिए हमारी washing machine कितनी ज़्यादा गंदी हो गई है और बहुत फटाफट से साफ़ हो जाएगी। वीडियो को बहुत सारा लाइक करना, शेयर करना, फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा गाइस। तो ये देखिए आप Washing machine कितनी गंदी है, देखिए बहुत बहुत ज़्यादा गंदी है गाइस। इसका ढक्कन भी बहुत गंदा हो गया है, बहुत ज़्यादा इसमें धब दाग धब्बे लग चुके हैं। तो इसको साफ़ करने के लिए आपको एक लेना है प्लास्टिक की बोतल। तो मैंने यहाँ पर प्लास्टिक की बोतल ली है गाइस, बड़ी हो तो बहुत अच्छी बात है, पर मेरे पास छोटी थी। तो यहाँ पर मैं दो से तीन चम्मच में यहाँ पर डाला हार्पिक। जी हाँ दोस्तों, हार्पिक से washing machine आपकी बहुत जल्दी साफ़ हो जाएगी। बट एक बात का ध्यान रखना है, कभी भी washing machine को डायरेक्टली आपको हार्पिक से नहीं वॉश करना है गाइस, वरना washing machine आपकी जो है उसमें दाग धब्बे मतलब खुरदुरी से हो जाती है वो। तो कभी भी डायरेक्ट हार्पिक से नहीं करना है। मैंने यहाँ पर डाला गाइस दो चम्मच डाला है मीठा सोडा, जिससे जो हमारी washing machine कितनी भी गंदी क्यों ना हो तुरंत साफ हो जाएगी। मैंने यहाँ पर डाला था विनेगर, मैंने यहाँ पर विनेगर डाला यहाँ पर, और देखिए कैसा इसमें झाग बन गए, डबल ये हो गया है। ये सॉल्यूशन ना गाइस बहुत ही अच्छा होता है, बहुत बढ़िया होता है। मैंने यहाँ पर डाल दिया थोड़ा पानी और देखिए कैसे बुलबुले बन गए, कैसे ऊपर तक आ गया है। अब मैंने यहाँ पर इस ढक्कन में ना एक हॉल कर दिया है, एक हॉल। अब हम क्या करेंगे, इस सॉल्यूशन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। देखिए अच्छा बहुत बढ़िया सॉल्यूशन बन गया गाइस, इससे आपकी ना washing machine ख़राब नहीं होगी, बहुत बढ़िया है, कभी आपको नुकसान नहीं होगा आपकी washing machine को। अब हम क्या करेंगे, इस बॉटल की मदद से जहाँ जहाँ पर भी गंदा स्पॉट आ गए, पानी की गंदी हो गई है, वो वो हम यहाँ पर सब पूरे जो washing machine के ऊपर डाल देंगे, क्योंकि मेरी पूरी washing machine ना बहुत ज़्यादा गंदी हो गई है। तो मैंने यहाँ पर ना देखिए इस तरह से ना बॉटल से क्या होता है ना, बहुत हेल्प हो जाती है कि इसमें ना बहुत छोटे छोटे होल होते हैं, देखिए कैसे, तो ये डालना हमारे लिए बॉटल की मदद से बहुत ही आसान हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जहाँ जहाँ पर लाइन बनी हुई है, और यहाँ सब पर इसको आप फैलाना हमारे लिए आसान हो जाएगा। और यहाँ पर ना मेरा सॉल्यूशन कम पड़ गया था तो मैंने दोबारा से इसको बनाया। यदि आप हार्पिक नहीं डालना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं गाइस। मैंने यहाँ पर सोडा डाला, विनेगर डाला और सर्फ डाला और पानी डाल दिया। ये तीन चीज़ से भी आप इसको साफ़ कर सकते हैं। यदि आपको लगता है कि हमारे हार्पिक से जो washing machine थोड़ा इस बन जाते हैं तो आप हार्पिक को स्किप भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया। अब हम देखिए फटाफट से अब ये सॉल्यूशन हमने बनाया, ये डाल देंगे हम। सब तरफ़ फैला देंगे गाइस, जहाँ जहाँ पर भी स्पॉट है। पूरी washing machine को मैंने इससे ना मतलब स्प्रे कर दिया। एक तरीके से ये स्प्रे का काम करेगा गाइस। देखिए पूरा पर ना फैला देंगे पानी, जिससे क्या हुआ ना इसका जो भी कालापन आ गया है, दाग धब्बे आ गए washing machine में, वो गल जाएँगे और हमको साफ़ करना इसको बहुत ही आसान हो जाएगा। देखिए मैं यहाँ पर सब जगह ना बॉटल की मदद से भर भर कर इसमें फैला दिया, क्योंकि देखिए कितने सारे इसमें छोटे छोटे छेद होते हैं यहाँ पर, इस ढक्कन में कितने सारे होल हैं यहाँ साइड में भी, तो इसकी मदद से ना बहुत ही आसान हो जाता है। और गाइस आपको यदि मेरा आज का video अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, फॉलो करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो मैंने बॉटल को कम से कम दो से तीन बार फिल किया था गाइस, क्योंकि मेरी बॉटल छोटी थी, आप बड़ी बॉटल का इस्तेमाल करना। अब मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पर इस washing machine के टब के अंदर डाल रही हूँ दो चम्मच भरकर सोडा, क्योंकि इस टब में भी ना बहुत गंदगी हो जाती है गाइस। और यदि आपको इस टब को निकालना आता है तो बहुत अच्छी बात है, इसको निकाल कर साफ़ कर सकते हैं, बट मुझे इसको निकालना नहीं आता है। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया सोडा और मैं यहाँ पर इसके ऊपर डाल रही हूँ हार्पिक। और हार्पिक सिर्फ टब के अंदर डाल रही हूँ गाइस, साइड में नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि ये ना ख़राब होने का चांस होता है, तो आप बिल्कुल साइड में डालिएगा। बस मैंने नीचे डाला है यहाँ पर। और यहाँ पर इस होल में जहाँ पर पानी गंदा इकट्ठा होता है ना, काला काला पानी आता है, कपड़े का पानी आता है, तो वो करा मैंने यहाँ पर। और बस इसे हम आधा घंटे छोड़ देंगे गाइस। और आधे घंटे के बाद आप क्या कीजिए, हल्का छोटा सा सॉफ्ट सा ब्रश ले लें, बस इसको आप हल्का हल्का यहाँ पर फटाफट से ब्रश करें गाइस। फटाफट से आपके कितने भी दाग धब्बे क्यों ना हो आपकी washing machine में, तुरंत साफ़ हो जाएंगे गाइस। देखिए मैं यहाँ पर साफ़ कर रही हूँ, देखिए कितनी आसानी साफ़ हो रहे हैं। और कभी भी गाइस, मैं आपसे पहले भी कह रही हूँ, कभी भी हमें डायरेक्टली हार्पिक washing machine के ऊपर नहीं डालना चाहिए, वरना washing machine ख़राब हो जाती है। और यहाँ पर देखिए हमने कितना बढ़िया सॉल्यूशन बनाया है गाइस। यदि आपको आज का मेरा video अच्छा लगा हो ना, और यदि आपने पहली बार देखा हो इस टाइप का video, तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मैंने यहाँ पर ब्रश लिया है और मैं इसको ब्रश कर रही हूँ गाइस। देखिए कितनी काला मेल था, ये सब साफ़ हो गया है, सारा मेल छूट गया है इसमें देखिए, और कितनी अच्छी साफ़ हो गई ये। और ऐसे दो हाथ हैं गाइस, पर एक ना हमारा जो है ट्रांसफ़र में कहीं खो गया था, तो एक ही है मेरे इसमें। मैंने यहाँ पर साइड में इसको ब्रश कर दिया है। और देखिए यहाँ पर कितना ज़्यादा मेल इकट्ठा हो जाता है, वो वो मेल को हम साफ़ कर रहे हैं इस ब्रश से, और ना अच्छे से साफ़ नहीं हो पा रहा था मैं थे, क्योंकि क्योंकि मेरे एक हाथ में ना मोबाइल था और एक हाथ से मैं ब्रश साफ़ कर रही थी। तो यहाँ पर देखिए कितनी ईजीली साफ़ हो रहा है।
अब हम क्या करेंगे, इस जो टब है ना, इसको यहाँ पर है ना बड़े वाले ब्रश से साफ़ कर लेंगे। देखिए ऊपर ऊपर से हम साफ़ कर सकते हैं और यहाँ पर मैंने कर लिया है और नीचे भी गाइस साफ़ हो जाएगा क्योंकि हार्पिक और सोडा जब जाएगा नीचे तो वो भी साफ़ कर लेगा ऑटोमेटिकली, जितना भी हो सकता है वो साफ़ हो जाएगा। अब हम इसको ब्रश कर रहे हैं, यहाँ पर देखिए ऐसे ब्रश करते जाएंगे तो जितना भी कालापन है हमारी washing machine में वो साफ़ हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर देखिए अच्छे से इसको ब्रश कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर सॉफ्ट सा स्क्रब लिया है गाइस, इसको बस मैं यहाँ पर साफ़ कर रही हूँ। जैसे हम बर्तन साफ़ करते हैं तो बस इसको यहाँ पर फटाफट से यहाँ पर चमका रही हूँ। देखिए कितनी ईजिली जो है साफ, जो भी दाग धब्बे थे गाइस वो सब साफ़ हो रहे थे। मैंने यहाँ पर एक मग में ना सर्फ और पानी का घोल लगाया था और मैं उससे ना ऐसे घोल करती जा रही थी और अपनी washing machine को मांजती जा रही थी, जैसे मांजते ना बर्तन वैसे साफ़ कर दी जा रही थी यहाँ पर हर तरफ। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैं यहाँ पर करती जा रही थी गाइस। यदि आपको अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ प्लीज़ गाइस लाइक करना। मैंने बहुत मेहनत से वीडियो बनाया है। और यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से इसको साफ़ करते जाएंगे हर तरफ। और इसके अंदर भी मैंने यहाँ पर ना टब के अंदर भी गाइस आप देखते होंगे किसी किसी washing machine के अंदर ना टब के अंदर बहुत कालापन आ जाता है, तो इसको भी आप ऐसे साफ़ कर सकते हैं। इसको मांज ले इस तरह से। तो मैं यहाँ पर इसको ऐसे मांज रही हूँ बहुत अच्छे से। मैंने यहाँ पर इसको पूरा साफ़ किया था और देखिए कितना यहाँ पर कालापन था और कितना साफ़ हो रहा है। आप देखिएगा इस video में कितनी ईजी तरीके से, कितने आसान तरीके से और बिना कोई नुकसान हमारी वॉशिंग हुई हुए इसको हम आसानी से साफ़ कर रहे हैं गाइस। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसको बहुत अच्छे से गाइस साफ़ किया था, मांजा था और पूरी washing machine को हम अंदर बाहर हर तरफ ना ऐसे साफ़ कर लेंगे। देखिए कितने सारे जो पानी के दाग धब्बे थे वो छूट रहे थे। तो बस ऐसे यहाँ पर डिप करते जाए सर्फ के घोल में और इसको मांजते जाएं पूरी washing machine को अंदर बाहर आप हर तरफ मांज लें इससे अच्छे तरीके से। यहाँ पर देखिए मैं पूरी washing machine को यहाँ पर कर रही हूँ गाइस। तो यहाँ पर ना मैंने अच्छे इसको मांज लिया यहाँ पर और आगे पीछे हर तरफ इसको मांज लेंगे। अब हम साफ़ करेंगे यहाँ पर इस ड्रायर वाले सेक्शन को, क्योंकि कई बार ना हमारा ड्रायर वाले सेक्शन पर ध्यान नहीं जाता हमारा, तो इसको भी हम साफ़ करेंगे। तो मैंने यहाँ पर गाइस हार्पिक लिया है, यहाँ पर हार्पिक ड्रायर के अंदर मैं यहाँ पर डाल रही हूँ, क्योंकि क्या होता है जब हम कपड़े जब ड्राई करते तो यहाँ पर अंदर ना इसके अंदर बहुत कालापन आ जाता है और वो तो हम तो मैंने यहाँ पर इसके अंदर हार्पिक डाल दिया था ताकि साफ़ हो जाए। उसको छोड़ दिया था दस मिनट के लिए, जब तक मैं यहाँ पीछे इसको साफ़ करने लग गई। तो मैंने यहाँ पर देखिए बस इसको मैं स्पंज करती जा रही हूँ, कितने अच्छे से देखिए साफ़ हो रहा है, पूरा मेल छूट गया है। बस इसको हम ब्रश करते जाएंगे गाइस और फटाफट से जो है हमारी washing machine साफ़ हो जाएगी। देखिए कितनी ईजी तरीके से जो है हमारे सब दाग धब्बे washing machine के सब छूट रहे हैं गाइस। अब बारी आती है इस ढक्कन की, तो इस ढक्कन को भी हम अच्छे से देखो स्क्रब कर लेंगे यहाँ पर, मतलब स्पंज कर लेंगे यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर इसको अच्छे से मांज लिया है अच्छे तरीके से। देखिए फटाफट साफ़ हो गई है गाइस, कोई मेहनत नहीं लगी, बस एक सॉल्यूशन तैयार किया, उस सॉल्यूशन को लगाया और ब्रश किया और स्क्रब किया और ईजिली आपकी कितनी भी washing machine ख़राब क्यों ना हो तुरंत साफ़ हो जाएगी। और गाइस इस washing machine को ना मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था। यदि आप मेरे से लिंक पूछेंगे तो मैं ज़रूर से आपको शेयर क्यों करूँगी। इस washing machine को ना मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑनलाइन लिया था गाइस चार साल पहले, बहुत ही अच्छी है। यदि आप लिंक जाएँगे तो मैं आपके साथ लिंक भी शेयर कर दूँगी इस washing machine का। और देखिए यहाँ पर छोटे छोटे पार्ट्स हैं, वहाँ पर मैंने ब्रश लगा दिया। देखिए पूरी जो washing machine को मैंने ब्रश लगा दिया, स्पंज कर दिया। अब आती है इसको वॉश करने की, देखिए कितनी साफ़ लग रही गाइस, आप देखिए कितनी ईजी तरीके से साफ़ हो गई घर पर। और इसको है ना अब हम क्या करेंगे, अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसको नलकी से ना अच्छे से वॉश कर लिया ताकि फटाफट सब साफ़ हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जहाँ अच्छे से प्रेशर दिया पानी का और देखिए कितना साफ़ हो गया गाइस, आप देख सकते हैं washing machine का टब, washing machine का ये ड्राई सेक्शन कितना साफ़ हो गया है। इसको अच्छे से हम पानी से वॉश कर वॉश कर देंगे यहाँ पर। तो अंदर बाहर अच्छे से पानी डाल देंगे यहाँ पर और कितनी अच्छी washing machine साफ़ हो गई गाइस। video अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना दोस्तों, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो मैं यहाँ पर अच्छे से ना इसके अंदर भी ड्राई के अंदर डाला पानी ताकि जो हमने यहाँ पर इसके अंदर डाला था ना हार्पिक वो भी सब साफ़ हो जाए। और यहाँ पर देखिए हमारी washing machine कितनी साफ़ हो गई गाइस। ये देखिए मैंने यहाँ पर पानी डालकर अच्छे से वॉश कर दिया है। अब मैं यहाँ पर इसको ना फटाफट से ऊपर वाले यहाँ पर कपड़े से पोंछ रही हूँ ताकि पानी जो सोख हो जाए। तो यहाँ पर मैंने इसको कपड़े से जो है पोंछ दिया था यहाँ पर गाइस। और इसको आप अच्छे से ना धूप में सुखा रहे दो घंटे के लिए और आपकी washing machine साफ़ हो जाएगी। देखिए कितना अच्छा टब हो गया गाइस, देखिए कितना साफ़ सुथरा टब हो गया। आप टब देखिए इसका और नीट एंड क्लीन हो गया गाइस। और कभी भी गाइस हार्पिक को डायरेक्ट washing machine के अंदर मत डालना। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना दोस्तों, शेयर करना, फॉलो करना। देखिए कितनी जो है हमारी washing machine साफ़ हो गई है। और इसका आप टब देखिए गाइस, टब कितना अच्छा साफ़ हो गया है, जैसे कोई नहीं लेकर आए हो, बहुत ही साफ़ हो गया था। इसको मैंने रखा था धूप के अंदर और ये साफ़ हो गई थी। Thank you watching my video, bye bye.